उत्तर प्रदेश के मेरठ नगला साहू गांव में एक परिवार के दो बच्चों पर खाना खाना आफत बनकर टूटा। खाना खाने के बाद 10 बच्चों की हालत बिगड़ गई, जिनका इलाज जिला अस्पताल में चल रहा है। घटना बुधवार दोपहर की है। किला रोड स्थित नगला साहू गांव में एक परिवार के बच्चों ने घर पर खाना खाया। बताया जा रहा है कि खाना खाते ही बच्चों को उल्टी व जी मचलने की शिकायत शुरू हो गई। हालत बिगड़ने पर सभी बच्चों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर उनका इलाज जारी है। डॉक्टर अभी इस मामले में कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है, जबकि चर्चा है कि बच्चे फूड पॉइजनिंग का शिकार हुए हैं।
भवनपुर के एक गांव का मामला है और कल करीब 10 बच्चे पीएल शर्मा में एडमिट हुए थे। दोपहर के समय घर में उन्होंने कुछ खाया पी लिया था, आम वगैरह जो बताया गया है वो खाया, लेकिन सब स्वस्थ हैं। कल शाम तक बिल्कुल ठीक थे, आज सुबह छुट्टी होने की संभावना है।